नमस्ते, welcome to my channel Simple Tips Shreya. आज मैं बात करने वाली हूँ मस्सों के बारे में। मस्सा क्या होता है, क्यों होता है और इसके कुछ घरेलू उपाय मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि बहुत से लोग बाग मस्से को लेके कंफ्यूज रहते हैं कि मस्सा होता क्या है। आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, इसे हम मस्सा कहते हैं। warts और मस्सा अलग अलग चीज होती है। आप स्क्रीन में देखिए, warts इसे कहते हैं और तिल जो होता है उसे हम मोल कहते हैं। मस्सा को इंग्लिश में skin tags कहा जाता है, ना कि warts. warts अलग अलग टाइप के होते हैं और warts ऐसी चीज होती है जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन को फैल सकता है। एक सौ तीस टाइप के अलग अलग प्रकार के warts होते हैं जो कि एच पी वी नाम के वायरस से होता है। ये एक इन्फेक्शन होता है, इसीलिए warts अलग चीज है। स्किन टैग जो हम मस्से के नाम से जानते हैं, और मैं बंगाली हूँ इसीलिए मुझे पता है बंगाली में इसे आंचील कहते हैं। ऐसे ही दूसरे दूसरे लैंग्वेज में अलग अलग नाम होते हैं। मस्सा किसी को भी हो सकता है। क्यों होता है अगर आप जानना चाहते हैं तो प्लीज मेरा ये वीडियो पूरा देखिए। अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए बेल बटन को प्लीज क्लिक कर दीजिए। मस्सा कोई बीमारी नहीं है, मस्सा किसी को भी हो सकता है। रीजन क्या है कि कभी आपका ये जेनेटिकली होता है, आपके अगर फोर फादर्स को है तो हो सकता है आपको भी हो मस्सा। नेक्स्ट होता है कि मोटापे की वजह से भी मस्सा होता है। मस्सा अधिकतर उन जगहों पे होता है जहां पे आपके जो स्किन पोर्शंस है वो फोल्ड होती हैं, जैसे ये गर्दन वाले पोर्शन हो गया, या आपके बगल वाले जो पोर्शन होते हैं, या थाइज वाले जो एरिया होते हैं, ऐसे पोर्शंस में अधिकतर मस्सा दिखते हैं। और उसके अलावा भी मस्सा कहीं पे भी हो सकता है, बट मेनली इन जगहों पे ही आपको मस्सा ज्यादा देखने को मिलता है। मस्सा मेनली होता क्यों है कि कुछ सेल्स होते हैं, कुछ कोश होते हैं जो बॉडी में से न्यूट्रिएंट्स को ज्यादा अब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो वो ज्यादा अब्जॉर्ब करने की वजह से फूल जाते हैं और फूलने के बाद वो स्किन टाइप में बन जाते हैं, हल्का जैसे नरम नरम स्किन जैसा बन जाता है। वो इसीलिए होता है, वो बहुत ज्यादा न्यूट्रिशंस आपके शरीर से अब्जॉर्ब कर लेता है कोई कोई पोर्शन, तो वो फूल के एज अ स्किन पार्ट बन जाता है। उसे ही हम मस्सा के नाम से जानते हैं। किसी टाइप का डेफिशिएंसी वगैरह होने की वजह से भी मस्सा होता है। अब मैं आपको ये बता दूं कि मस्सा को अगर आप हटाना चाहते हैं उसके कुछ घरेलू उपाय, और ये बहुत कारगर उपाय है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने अपने फैमिली मेंबर्स में देखा है, उन्होंने ये चीज का उपयोग किया है और इससे सोल्यूशन उनको मिला है।
किसी किसी को दो तीन दिन में काम हो जाता है, किसी किसी को ओवरनाइट भी काम हुआ है। इसीलिए जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ उनको आप जरूर अप्लाई करने की कोशिश करिएगा। सबसे पहला टिप होता है कि जैसे आपके हेयर होते हैं, टूटे हुए बाल जो आपके रहते हैं या नॉर्मल आप एक बाल हाफ इसमें से थोड़ा सा कट कर लीजिए और जहां पे भी आपको मस्सा है उसके जड़ से आपके हेयर को उस जगह पे टाइट करके बांध देना है, गठान बांध देना है। कम से कम अच्छे से दो तीन गठान बांध दीजिए और जो एक्स्ट्रा हेयर्स है उनको आप कट कर दीजिए। तो उससे क्या होगा, जो आपका जो मस्से का जड़ होता है उसमें न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब बंद हो जाएगा। जो उसका जड़ वाला पोर्शन है वहां पे आपने ब्लॉक कर दिया है तो उससे जो मस्सा आपका है वो सूखने लग जाएगा। किसी किसी का एक दिन में, किसी किसी का दो तीन दिन में अपने आप मस्सा निकल के गिर जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। हो सकता है उसके बाद हल्का सा आपको जलन हो, किसी किसी को जलन नहीं भी होता है, वो डिपेंड करता है body to body. Second tip होता है सिंपल सा पेस्ट बनाना है और जाके आपको मार्केट से केला खरीदना है। आपको केले का पेस्ट नहीं बनाना है, आपको केले के छिलके का पेस्ट बनाना है और आपको पके हुए केले का छिलके का पेस्ट बनाना है। जो उसका येलो वाला पार्ट होता है उसे आप अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, एकदम पेस्ट बना लीजिए। टूथपिक या फिर ईयरबड के सहारे उस पेस्ट को आप उस जगह पे दो तीन बार दिन में लगाइए। दो से तीन दिन में ही वो आपके मस्से को हटा देगा। थर्ड टिप ये होता है कि आपको एक और पेस्ट बनाना है। इसमें भी आप तीन से चार ड्रॉप कैस्टर ऑयल ले लीजिए, अरंडी का तेल, प्लस उसमें एक पिंच बेकिंग सोडा मिला लीजिए, खाने वाला जो मीठा सोडा होता है उसे आप ऐड कर लीजिए। अच्छा सा मिक्सचर तैयार कर लीजिए। उस मिक्सचर को आप टूथपिक या ईयरबड के सहारे आप अपने मस्से पे जो नीचे रूट वाला पोर्शन होता है आप पेस्ट को अप्लाई करिए और पूरे दिन भर एज it is रहने दीजिए। दो से तीन दिन में ही आपका मस्सा रिमूव हो जाएगा। फोर्थ होता है aloe vera gel. Aloe vera gel हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारे हेयर्स और स्किन में जो फ्री रेडिकल से डैमेज वगैरह होते हैं उसको रिपेयर करने में हेल्प करता है। एलोवेरा जेल में स्किन टाइटनिंग प्रॉपर्टी होती है, इसीलिए जब भी आप उसे मस्से में अप्लाई करेंगे तो एक टाइटनेस टाइप में आपको फील होगा। एक मोटी सी परत आपको एलोवेरा जेल की लगानी है। तीन से चार दिन में ही आपको आपका मस्सा रिमूव होता दिख जाएगा। एक एसिडिक आइटम है जिसे हम एप्पल सिडर विनेगर के नाम से जानते हैं। बहुत से लोग बाग इसे एम्प्टी स्टमक कंज्यूम करते हैं, इसके बहुत से हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। एप्पल सिडर विनेगर हमारे स्किन के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है। अगर आप एप्पल सिडर विनेगर को अपने मस्से में अप्लाई करते हैं तो जो उसका एसिडिक नेचर होता है उसकी वजह से आपके मस्से को डिस्ट्रॉय करने में हेल्प करता है। सिक्स्थ होता है गार्लिक। गार्लिक आप जो यूज करते हैं घर पे उसे आप अच्छे से क्रश कर लीजिए, उसका पेस्ट अगर आप बना सकते हो पेस्ट बना लीजिए और फिर आप उसे मस्से में अप्लाई करिए। गार्लिक में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, साथ ही साथ ये हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। तो आप गार्लिक का पेस्ट भी अप्लाई कर सकते हैं, वो भी हेल्प करता है मस्सों को रिमूव करने में। तो मैंने आपके साथ छह ऐसे होम रेमेडी शेयर करे जिससे कि मस्सा रिमूव होता है। आप इसे जरूर ट्राई करिए। इनमें से एक या दो भी अगर आप ट्राई करते हैं आपका मस्सा रिमूव होने में हेल्प करेगा और दो से तीन दिन में ही आप देख पाएंगे वो जल्द से जल्द रिमूव हो जाता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।